नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे General Knowledge या फिर General Studies के ऊपर। तो आप सबको पता ही है, हमने 3000 क्वेश्चन की एक सीरीज स्टार्ट करी थी जिसका 28 पार्ट आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस होंगे सभी रिपीटेड क्वेश्चंस होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, the Walker Cup is associated with which game. तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं गेम से रिलेटेड ये अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वॉल्कर कप जो होता है ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गोल्फ। तो गोल्फ जो गेम होता है, स्पोर्ट्स होता है, उससे रिलेटेड होता है Walker Cup. Where is Kudremukh National Park located? तो कुद्रेमुख नेशनल पार्क जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। तो कर्नाटका स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है Kudremukh National Park. Who was the first person to call Mahatma Gandhi as the father of nation? तो महात्मा गांधी जो है उनको फादर ऑफ नेशन पहली बार किसने कहा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा महात्मा गांधी को पहली बार फादर ऑफ the nation के नाम से बुलाया गया था। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जाम के लिए। Which governor general abolish the sati practice? तो सती प्रैक्टिस जो थी उसको खत्म कौन से गवर्नर जनरल के द्वारा करा गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एग्जाम के लिए। तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। तो विलियम बेंटिक जो थे ये गवर्नर जनरल थे जिनके द्वारा अबॉलिश करा गया था, खत्म करा गया था सती प्रथा को। सती प्रैक्टिस जो है जिस, जिसमें कि जो विडो होती है उसको आग में जल के अपनी जान देनी होती थी, ये जो सती प्रैक्टिस होती थी ये खत्म करी गई थी विलियम बेंटिक के द्वारा। Knesset is the name of the parliament of which country? तो नेसेट जो है ये कौन सी कंट्री के पार्लियामेंट का नाम है? ये जो क्वेश्चन होता है ये भी इंपॉर्टेंट रहता है। जो भी इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं उनका जो पार्लियामेंट नेम है वो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो नेसेट कौन सी कंट्री का है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इजराइल। तो इजराइल जो कंट्री है उसके पार्लियामेंट का नाम है Knesset. The idea of a constituent assembly for India was put forward first first time by. तो पहली बार किसके द्वारा कहा गया था कि हमारे जो भारत में एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा M N Roy. Most important question रहेगा एग्जाम के लिए। एम एन रॉय के द्वारा पहली बार कहा गया था कि भारत में भी एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए। Which of the following organism causes polio? तो पोलियो की जो बीमारी होती है वो किसकी वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वायरस। तो वायरस की वजह से होती है पोलियो की बीमारी।
A transformer works on the principle of, तो एक ट्रांसफार्मर जो होता है वो किस पे काम करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा म्यूचुअल इंडक्शन। तो म्यूचुअल इंडक्शन के ऊपर काम करता है ट्रांसफार्मर। इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। Which of the following instruments is most famously associated with Hari Prasad Chaurasia? तो हरि प्रसाद चौरसिया जो थे ये कौन से इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड थे या फिर ये कौन से इंस्ट्रूमेंट बजाने के लिए फेमस थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्लूट। तो फ्लूट जो होता है उसको बजाने के लिए फेमस थे हरि प्रसाद चौरसिया। इनका फेवरेट इंस्ट्रूमेंट जो था वो था flute. Where did Union Home Minister Amit Shah lay the foundation stone of CRPF headquarter in December 2019? तो दिसंबर 2019 में सीआरपीएफ का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे उसकी फाउंडेशन स्टोन रखी गई है union home minister Amit Shah के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली। तो न्यू दिल्ली में फाउंडेशन स्टोन रखी गई है सीआरपीएफ के हेडक्वार्टर की दिसंबर 2019 में। ये किसके द्वारा रखी गई है? तो होम मिनिस्टर अमित शाह के द्वारा। Mini is a tribe in which of the following state? तो मिनी ट्राइब जो है ये कौन सी स्टेट की है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश स्टेट। अरुणाचल प्रदेश स्टेट जो है वहां की एक ट्राइब है जो कि रहेगी मिनी ट्राइब। तो हमने ट्राइब्स के ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दी है जो कि आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, वहां जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको हेल्पफुल रहेगी। Rani Jhansi trophy is associated with which sports? तो रानी झांसी ट्रॉफी जो है ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्रिकेट। तो क्रिकेट जो फील्ड है, जो स्पोर्ट्स होता है, उससे रिलेटेड होती है Rani Jhansi trophy. Where is the Hemis National Park located? तो हेमिस नेशनल पार्क कहाँ पे लोकेटेड है, कौन सी स्टेट में है या फिर यूनियन टेरिटरी में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो लद्दाख जो कि इंडिया की यूनियन टेरिटरी है वहां पे लोकेटेड है Hemis National Park. Who is the author of the book titled Dreams of a Billion India and the Olympic Games? तो ये जो बुक है Dreams of a Billion India and the Olympic Games, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोरिया मजुमदार। बोरिया मजुमदार जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Dreams of a Billion India and the Olympic Games. तो इंपॉर्टेंट रहेगी एग्जाम के लिए। In which among the following cities is the Humayun tomb situated? तो इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा कि हुमायूं टॉम्ब जो है ये कौन सी सिटी में लोकेटेड है। तो हमारा आंसर हो जाएगा दिल्ली। तो दिल्ली जो इंडिया की कैपिटल है वहां पे सिचुएटेड है Humayun tomb. Name the first product to get a GI tag in India. तो पहला प्रोडक्ट कौन सा था हिंदुस्तान में जिस, जिसको कि जीआई टैग मिला था? तो हमारा आंसर हो जाएगा दार्जिलिंग टी। तो दार्जिलिंग टी जो है उसको पहली बार जीआई टैग मिला था हिंदुस्तान में।
Which ruler constructed the highest and the biggest gateway of victory Buland Darwaza. तो बुलंद दरवाजा जो है ये कौन से रूलर के द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अकबर। तो अकबर जो है उनके द्वारा बनवाया गया था बुलंद दरवाजा, जो कि हाईएस्ट और बिगेस्ट गेटवे है विक्ट्री का। Which city is known as the city of seven hills? तो सिटी ऑफ सेवन हिल्स के नाम से कौन सी सिटी को जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रोम। तो रोम जो सिटी है इसको सिटी ऑफ सेवन हिल्स के नाम से जाना जाता है। Black revolution is related to the production of. तो ब्लैक रिवोल्यूशन जो होता है वो इनमें से कौन सी चीज के प्रोडक्शन से रिलेटेड होता है? तो रिवोल्यूशन के ऊपर हम पहले ही वीडियो डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका आंसर ज्यादातर आपको पता ही होगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा पेट्रोलियम। तो पेट्रोलियम से रिलेटेड होता है black revolution. Retinol is the chemical name of which vitamin? तो कौन सा विटामिन होता है जिसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल? जितने भी विटामिन रहेंगे सबके केमिकल नेम इंपॉर्टेंट रहेंगे। विटामिन की भी आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी हमारे चैनल पे, वो भी आप देख सकते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन ए। विटामिन ए जो होता है उसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। तो ये इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए। Dash is not an endocrine gland in humans. तो इनमें से कौन सी एक एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लीवर। लीवर जो होता है ये एक एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं होता है, बाकी तीनों जो है एंडोक्राइन ग्लैंड रहेंगी। पाइनियल ग्लैंड भी एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, पिट्यूटरी ग्लैंड भी होती है और एड्रेनल ग्लैंड भी होती है। तो ये तीनों जो रहेंगी ये रहेंगी एंडोक्राइन ग्लैंड, और लीवर जो होगा ये नहीं होता है endocrine gland. Which five year plan is also known as Mahalanobis plan? तो महालनोबिस प्लान के नाम से कौन से फाइव ईयर प्लान को जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेकंड। तो मैंने आपको पीछे ही अपनी एक वीडियो में बताया था कि जितने भी फाइव ईयर प्लान्स रहेंगे ये सभी आप एक बार जरूर देख लें, इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following passes connect Tawang with Lhasa? तो तवांग को ल्हासा से कौन सा पास है जो कि कनेक्ट करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बुमला पास। तो बुमला पास जो होता है ये कनेक्ट करता है तवांग और ल्हासा को। ल्हासा जो जगह है ये है तिब्बत में और तवांग जो है ये है अरुणाचल प्रदेश स्टेट में। तो इंडिया और तिब्बत को कनेक्ट करता है बुमला पास। तो ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहता है। Which among the following built the Gol Gumbaz? तो गोल गुम्बज जो है ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोहम्मद आदिल शाह। मोहम्मद आदिल शाह के द्वारा बनवाया गया था Gol Gumbaz. Mahatma Gandhi was elected as the president of Indian National Congress in the year. Most important question है। तो महात्मा गांधी जो थे वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन से साल में बने थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1924। तो 1924 में महात्मा गांधी जो थे ये प्रेसिडेंट बने थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के।
James Watson was awarded the Nobel Prize for his discovery of. तो जेम्स वॉटसन जो है उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था किस चीज के लिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा डीएनए स्ट्रक्चर। तो डीएनए स्ट्रक्चर की खोज करी गई थी जेम्स वॉटसन के द्वारा, इसलिए इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाता है कि जेम्स वॉटसन जो है उनके द्वारा किस चीज की खोज करी गई थी, तो आपका आंसर हो जाएगा डीएनए स्ट्रक्चर, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। How many stars are there on the flag of the United States. तो इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं कि कोई कंट्री का फ्लैग है उस पर कितने स्टार्स हैं या फिर लाइंस है या फिर सर्कल्स हैं, तो ये पूछ लिए जाते हैं। तो यूनाइटेड स्टेट्स का जो फ्लैग होता है उसमें कितने स्टार्स होते हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा 50। तो 50 स्टार होते हैं यूनाइटेड स्टेट्स के फ्लैग में, तो ये भी याद रखना है आपको। How many writs are provided in the Indian constitution. तो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें कितनी रिट्स हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा 5। टोटल 5 रिट्स होती हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, जिनका नाम भी आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। Which of the following article states about administration of schedule area and and tribal areas. तो कौन सा आर्टिकल होता है जो कि बताता है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ शेड्यूल एरिया और शेड्यूल ट्राइब्स के बारे में? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 244। तो आर्टिकल 244 में बताया गया है एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, शेड्यूल एरिया और ट्राइबल एरियाज के बारे में। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं आर्टिकल से रिलेटेड, ये भी अक्सर पूछे जाते हैं एग्जाम में, इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा, Where is the Periyar National Park located. इसका आंसर ज़्यादातर आपको पता ही होगा, काफ़ी बार हम अपने चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं कि पेरियार नेशनल पार्क जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है। तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। तो केरला स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है पेरियार नेशनल पार्क, जो कि एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क रहता है इंडिया का। अक्सर एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के ऊपर, जो कि आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो जो भी स्टेट्स रहेंगे उनके important national parks, wild life sanctuary और टाइगर रिजर्व्स तीनों आपके टिप्स पे होने चाहिए। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।